अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, उससे मेरे वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे।
हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे पनीर दो प्याजा बिल्कुल restaurant style में। इसको बनाना बहुत इजी है, ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसको सिंपल चपाती या नान के साथ भी ट्राई कर सकते हैं। मैं दो पर्सन के लिए बना रही हूँ। क्रीम डाल के मैंने इसको मिक्स नहीं किया है क्योंकि मैंने इसका फ़ोटो क्लिक करना था। जब भी आप सर्व करें तो इसको मिक्स करके सर्व करें। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी, डिलीशियस ये बनता है। बहुत ही आसान तरीके से हमने इसको बनाया है। तो फ्रेंड चलिए बना लेते हैं पनीर दो प्याजा की रेसिपी। पनीर दो प्याजा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने प्याज लिया है, इसको थोड़ा मोटा काट लिया है और दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। इसको हम बॉईल करेंगे सबसे पहले। यहाँ पे मैंने एक पैन में पानी गर्म होने के लिए रखा है। जैसे ही पानी थोड़ा गर्म होगा इसमें टमाटर और प्याज डाल देंगे। देखिए पानी गर्म होने लगा है, अब इसमें हम टमाटर ऐड कर देंगे, ये प्याज डाल देंगे, इसको अच्छे से बॉईल कर लेंगे। देखिए प्याज टमाटर हमारे हो चुके हैं। देखिए इसका स्किन अलग होने लगी है टमाटर की। दो मिनट तक हमने इसको बॉईल किया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। देखिए प्याज को मैंने अलग कर लिया है पानी से। अब इसको हम बीच में से इस तरह से कट कर लेंगे और इसके दो इस तरह से पीस कर लेंगे और इसको ये जो है अलग अलग पार्ट इसका अलग कर लेंगे और ये वाला हम अलग निकाल देंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसको काट लेंगे थोड़ा मोटा। देखिए सारे प्याज को हमने इस तरह से कर लिया है, छोटे टुकड़ों में अलग अलग कर लिया है इसका। देखिए टमाटर की स्किन को भी इस तरह से हम पील कर लेंगे और फिर हम इसको मिक्सी के जार में डाल के ब्लेंड कर लेंगे। देखिए टमाटर को मैंने ब्लेंडिंग जार में डाल दिया, साथ में हम इसमें काजू ऐड कर देंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। देखिए मैंने पैन को गैस पे रख दिया, इसमें दो चम्मच मैंने ऑयल लिया है। ऑयल हमारा हल्का गर्म हो चुका है। सबसे पहले हम इसमें पनीर ऐड करेंगे। पनीर को हम फ्राई करेंगे। थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने तक हम इसको फ्राई करेंगे।
देखिए इस तरह से हम इसको पलट के फ्राई कर लेंगे ताकि एक अच्छा सा इसका कलर आ जाए। देखिए पनीर फ्राई हो चुका है, इसे मैं अलग निकाल लेती हूँ। अब देखिए उसी पैन में मैं प्याज को फ्राई कर लूँगी। देखिए हम आधा मिनट, आधा से एक मिनट तक इसको फ्राई करेंगे। इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है, बस हल्का भून लेना है हमें इसको। देखिए प्याज फ्राई हो चुके हैं, अब इसको मैं अलग निकाल लूँगी। देखिए प्याज भी हमारे हो चुके हैं। यहाँ पे मैंने कुछ साबुत मसाले लिए हैं, तेज़ पत्ता और मोटी सफेद काली इलायची ली है, थोड़े मैंने यहाँ पे काली मिर्च ली है, लौंग लिए हैं और मैंने ज़ीरा लिया है। देखिए एक साबुत लाल मिर्च डाल दूंगी और इसको थोड़ा सा भून लूंगी। देखिए मसाले हमारे हो चुके हैं, इसमें मैं प्याज ऐड कर दूंगी। एक मैंने मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, इसको मैंने ग्रेट कर लिया था। आप चाहे तो बारीक काट के भी यूज़ कर सकते हैं। इसको मैं भून लूँगी दो मिनट तक के लिए। देखिए प्याज हमारे हो चुके हैं, इसमें मैं अदरक डाल दूंगी। मैंने यहाँ पे बारीक लंबा पतला अदरक काटा है, चाहे तो आप इसका पेस्ट भी बना सकते हैं। हम इसमें मैं लहसुन का पेस्ट डाल दूंगी। लहसुन का मैंने पेस्ट बना लिया है, इसको भून लेंगे अच्छे से। देखिए प्याज हमारे हो चुके हैं। सबसे पहले मैं इसमें नमक ऐड कर दूंगी। इसमें मैंने आधा चम्मच नमक लिया है। आधा चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। देखिए आधा चम्मच हमें हल्दी यूज़ करेंगे। देखिए वन फोर्थ चम्मच यहाँ पे मैंने दालचीनी पाउडर लिया है, आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं। और मैं इसको भून लूँगी आधा मिनट के लिए। देखिए एक मिनट तक मैंने मसाले को भून लिया। अब इसमें हम टमाटर और काजू का पेस्ट ऐड कर देंगे, मिक्स कर देंगे। देखिए जार में थोड़ा पेस्ट लगा रह गया था, मैंने इसमें एक चम्मच पानी ऐड करके और इसको भी मिक्स करके हम इसमें डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। देखिए मैंने मसाले को अच्छे से भून लिया है, इसको कवर करके, क्योंकि टमाटर को हमने पहले से ब्लांच कर लिया था, इसे हमें बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, बस इतना इसको कुक करना है कि इसका मसाला अच्छे से भुन जाए, तेल ऊपर आ जाए। देखिए ऑयल ऊपर आ चुका है। देखिए अब इसकी हम थोड़ी सी ग्रेवी बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा हम पानी यूज़ करेंगे। हमने ये वही पानी लिया जिसमें हमने टमाटर और प्याज को बॉईल किया था। आप चाहे तो प्लेन पानी भी ले सकते हैं।
तीन से चार चम्मच मैंने पानी ऐड कर दिया। इसको कवर करके हम एक बॉयल आने देंगे। देखिए ग्रेवी में बॉयल आ चुका है। यहाँ पे मैं दो से तीन हरी मिर्च ली हूँ, इसको बीच में से काट के कट लगा लिया है। अगर आप तीखा पसंद नहीं करते तो इसको स्किप कर सकते हैं। अब मैं इसमें पनीर ऐड कर दूंगी जिसको हमने फ्राई किया था, और इसको ढक के हम दो मिनट तक के लिए पकने के लिए छोड़ देते हैं। कि साथ ये फ्राई किए हुए प्याज भी ऐड कर देंगे और इसको मिक्स कर देंगे और इसको ढक के अब हम एक से दो मिनट तक के लिए पकाएंगे। देखिए पनीर दो प्याजा हमारा रेडी हो चुका है। इसको हम थोड़ा ठंडा होने देंगे, फिर हम इसमें क्रीम का यूज़ करेंगे। देखिए थोड़ी इसमें हम कसूरी मेथी ऐड कर देंगे। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आपको इसका टेस्ट अच्छा लगता है तो आप इसको यूज़ करें। देखिए हमने कसूरी मेथी डाल दी। अब इसमें हम दो चम्मच क्रीम का यूज करेंगे। क्रीम डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। दो चम्मच हमने फ्रेश क्रीम ली है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा पनीर दो प्याजा बनके रेडी हो चुका है। ये दो पर्सन के लिए मैंने बनाया है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी और डिलीशियस हमारा पनीर दो प्याजा बना है। बिल्कुल restaurant style में हमने इसको बनाया है। आप इसे नान या सिंपल चपाती के साथ भी ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको पनीर प्याजा की रेसिपी अच्छी लगे तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ। Okay, take care.